जय हिंद प्यारे साथियों, कैसे हो आप सब? बिल्कुल मस्त होंगे। U Victor Gyan YouTube channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं बिहार में जो TGT टीचर होता है, PGT टीचर होता है और जो PRT टीचर होता है उनकी सैलरी स्लिप के बारे में कि यदि आप बिहार में PRT टीचर बनते हो, TGT टीचर बनते हो या फिर PGT टीचर बनते हो तो आपको ओवरऑल कितनी सैलरी मिलेगी, पहले महीने की आपकी सैलरी कितनी रहने वाली है। इस वीडियो से आपको पता चलने वाला है कि यदि आप बिहार में PRT टीचर बनते हो या TGT टीचर बनते हो या PGT टीचर बनते हो तो इनकी सैलरी में कितना अंतर रहेगा। ठीक है, ये जो सैलरी स्लिप है ये पहले महीने की सैलरी स्लिप हम डिस्कस करेंगे और 2023 के अनुसार है। मतलब इस सैलरी स्लिप में हम जो DA है वो 2023 के अनुसार कैलकुलेट कर रहे हैं, जो HRA है वो भी 2023 के अनुसार ही कैलकुलेट कर रहे हैं। तो ओवरऑल ये जो वीडियो आपको बहुत ज़्यादा मोटिवेट करेगा और आपको पता चलेगा कि कितनी सैलरी मिलती है बिहार में टीचरों को। ठीक है, ओवरऑल बहुत ही शानदार तरीके से यहाँ पर इसके ऊपर हम डिस्कस करेंगे और ये जो सैलरी स्लिप है वो बिल्कुल ऑथेंटिक सैलरी स्लिप के ऊपर आधारित है, तो आप इस पर बिल्कुल हंड्रेड परसेंट तरीके से विश्वास कर सकते हैं। मेरा नाम doctor Ajay Sharma, writer and educator, फिर से आपका आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो अब हम अपने इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं PRT टीचर के बारे में कि यदि आप बिहार में PRT टीचर बनते हैं तो आपकी पहले महीने की सैलरी कितनी रहने वाली है। देखो, आपका जो स्टार्टिंग का Basic pay है वो अट्ठाईस हजार रुपये रहेगा। जब आप बिहार में PRT टीचर बनेंगे तो आपका जो पहला महीने का Basic pay है ना वो अट्ठाईस हजार रुपये रहेगा। बिहार में फिलहाल में जो DA की रेट है वो अड़तीस परसेंट है, लेकिन जल्द ही इसको बढ़ाकर बयालीस परसेंट किया जाने वाला है। तो यहाँ पर हम जो DA है वो बयालीस परसेंट के अकॉर्डिंग ही कैलकुलेट कर रहे हैं। तो अट्ठाईस हजार, अट्ठाईस हजार का यदि मैं बयालीस परसेंट कैलकुलेट करता हूँ तो ये निकल कर आता है ग्यारह हजार सात सौ साठ रुपये। ठीक है, उसके बाद में हम HRA पर डिस्कस करते हैं। HRA हमने यहाँ पर सोलह परसेंट के अकॉर्डिंग कैलकुलेट किया है। तो यदि अट्ठाईस हजार का मैं सोलह परसेंट HRA निकालता हूं तो चार हजार चार सौ अस्सी रुपये का HRA बन जाता है। मेडिकल अलाउंस के यहाँ पर हजार रुपये मंथली मिलेंगे। ठीक है, किसी तरीके की कोई मेडिकल फैसिलिटी नहीं मिलती, हजार रुपये महीने के मेडिकल अलाउंस के तौर पर मिलेंगे जो आपको हर महीने मिलते रहेंगे। ठीक है, आप बीमार हो या फिर आपकी फैमिली में कोई भी मेंबर बीमार हो, आपको इन हजार रुपये में ही इलाज करवाना पड़ेगा। तो इस तरीके से आपकी जो पहले महीने की ग्रोस सैलरी है वो बन जाती है पैंतालीस हजार दो सौ चालीस रुपये। ठीक है, अब हम डिडक्शन के बारे में बात करें तो यहाँ पर आपका डायरेक्टली केवल एनपीएस कटेगा।
एनपीएस कट जाएगा आपका तीन हजार नौ सौ छिहत्तर रुपए का। एनपीएस क्या होता है ये मैं एक बार समझा देता हूं। जिस दिन आपकी ज्वाइनिंग होगी उसी दिन स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा आपका एक एनपीएस अकाउंट खोला जाएगा। आपके Basic pay और DA दोनों का 10% काट कर आपके इस एनपीएस अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया जाएगा। जितना अमाउंट आपका कटेगा ठीक लगभग उतना ही अमाउंट गवर्नमेंट अपनी खुद की तरफ से आपके इस एनपीएस अकाउंट में ट्रांसफर करेगी। तो ओवरऑल मंथली आपके एनपीएस अकाउंट में कितना अमाउंट आएगा, 20%, 10% तो गवर्नमेंट आपको खुद की तरफ से बोनस के तौर पर देगी और 10% जो आपका कटेगा। तो इस एनपीएस की वजह से जो आपकी सैलरी है वो टोटल कुल मिलाकर 110% बन जाती है। तो इस तरीके से यदि आप बिहार में PRT टीचर बनते हो तो आपकी पहले महीने की जो नेट सैलरी है वो बनती है इकतालीस हजार दो सौ चौंसठ रुपये, जो कि एक बहुत अच्छा खासा अमाउंट है। अब हम डिस्कस करते हैं यहाँ पर TGT टीचर के बारे में कि यदि आप बिहार में TGT टीचर बनते हैं तो आपकी पहले महीने की सैलरी कितनी रहेगी। देखो, TGT टीचर बनते हैं तो आपका जो Basic pay है वो इकतीस हजार रुपये हो जाएगा। PRT में अट्ठाईस हजार था, यहाँ पर आपका Basic pay इकतीस हजार रुपये हो जाएगा। DA बयालीस परसेंट के अकॉर्डिंग तेरह हजार बीस रुपये बनता है। HRA सोलह परसेंट के अकॉर्डिंग चार हजार नौ सौ साठ रुपये का बनता है। एक हजार रुपये आपको मेडिकल अलाउंस के मिलेंगे। तो इस तरीके से टोटल कुल मिलाकर आपकी जो ग्रोस सैलरी है वो उनचास हजार नौ सौ अस्सी रुपये, लगभग पचास हजार रुपये बन जाती है। एनपीएस के कटेंगे चार हजार चार सौ दो रुपये, ठीक है। ये मैं सारी चीजें आपको समझा चुका हूं ऑलरेडी पहले, तो यहाँ पर हम इन चीजों को समझने की जरूरत नहीं है। तो इस तरीके से यदि आप TGT टीचर बनते हैं तो आपकी पहले महीने की नेट सैलरी रहेगी पैंतालीस हजार पाँच सौ अठहत्तर रुपये, ठीक है। ये आपकी नेट सैलरी रहेगी जो पहले महीने में आपके अकाउंट में ट्रांसफर होने वाली है। उसके बाद में हम आगे डिस्कस करते हैं PGT टीचर के बारे में कि यदि आप बिहार में PGT टीचर बनते हैं तो आपकी ओवरऑल सैलरी कितनी बनेगी। देखो, PGT टीचर का जो स्टार्टिंग का Basic pay है वो रहता है यहाँ पर बत्तीस हजार रुपये। DA बयालीस परसेंट के अकॉर्डिंग तेरह हजार चार सौ चालीस रुपये बन जाता है। HRA सोलह परसेंट के अकॉर्डिंग पाँच हजार एक सौ बीस रुपये बन जाता है। यहाँ पर इक्यावन सौ बीस है, पाँच हजार एक सौ बीस रुपये आपका HRA बन जाता है। मेडिकल अलाउंस के बारे में डिस्कस किया जाए तो हजार रुपये आपके मेडिकल अलाउंस के हो जाते हैं। तो इस तरीके से टोटल आपकी जो ग्रोस सैलरी है वो बनेगी सत्तावन हजार पाँच सौ साठ रुपये, ठीक है। कितनी बनती है? सत्तावन हजार पाँच सौ साठ रुपये आपकी पहले महीने की ग्रोस सैलरी बनती है।
डिडक्शन हो जाएगा चार हजार पाँच सौ चौवालीस रुपए का। तो यदि हम नेट सैलरी के बारे में डिस्कस करें तो आपकी नेट सैलरी बनती है सैंतालीस हजार सोलह रुपये पहले महीने की। एक बार हम इसमें कंपेयर कर लेते हैं। देखो जो PRT टीचर है उनका स्टार्टिंग का Basic pay अट्ठाईस हजार रुपये, TGT टीचर का स्टार्टिंग का Basic pay इकतीस हजार रुपये है और PGT टीचर का स्टार्टिंग का Basic pay बत्तीस हजार रुपये है। ठीक है, अब इसके अलावा हम नेट सैलरी में अंतर देखें तो नेट सैलरी जो PRT टीचर है उनकी पहले महीने की बनती है इकतालीस हजार दो सौ चौंसठ रुपये, जिसको हम इकतालीस हजार दो सौ रुपये एवरेज मानकर चल लेते हैं। TGT टीचर की बनती है पहले महीने की नेट सैलरी पैंतालीस हजार पाँच सौ अठहत्तर रुपये, मतलब PRT और TGT टीचर की सैलरी के बीच में लगभग तीन हजार तीन सौ रुपये का अंतर है। उसके बाद भी हम PGT टीचर की पहले महीने की नेट सैलरी के बारे में डिस्कस करें तो वो सैंतालीस हजार रुपये बनता है। तो आपको यहाँ पर पता चल चुका होगा कि PRT टीचर को पहले महीने की इकतालीस हजार दो सौ चौंसठ रुपये सैलरी, TGT टीचर को पहले महीने की पैंतालीस हजार पाँच सौ अठहत्तर रुपये सैलरी और PGT टीचर की पहले महीने के सैंतालीस हजार सोलह रुपये सैलरी रहने वाली है। तो ओवरऑल बहुत अच्छी खासी सैलरी मिलती है। सैलरी में इंक्रीजमेंट के बारे में डिस्कस किया जाए, आपका इंक्रीजमेंट मेनली दो तरीके से होगा। एक तो आपका जो Basic pay वो हर साल तीन परसेंट बढ़ेगा, ठीक है। दूसरा आपका जो DA साल में दो बार बढ़ेगा। अब ये कितना बढ़ता है डिपेंड करता है बिहार गवर्नमेंट के ऊपर, लेकिन एवरेज लगाकर चले तो बिहार गवर्नमेंट में जो DA एक साल में कुल मिलाकर लगभग पाँच से सात परसेंट के बीच में बढ़ जाता है। तो आपका हर साल पाँच परसेंट से सात परसेंट के बीच में DA बढ़ेगा। HRA भी बढ़ेगा, लेकिन वो डिपेंड करेगा वो बिहार गवर्नमेंट के ऊपर। इसके लिए उन्होंने अलग से स्लैब बना रखा है, उन्हीं स्लैबों के अकॉर्डिंग यहाँ पर HRA बढ़ेगा। इसके अलावा आपको ध्यान रखना है HRA पूरे बिहार में सोलह परसेंट नहीं मिलता। यहाँ पर हमने सोलह परसेंट हाईएस्ट माना है जो कि पटना में मिलता है। यदि आपके बिहार में पटना में पोस्टिंग होगी तो आपको सोलह परसेंट HRA मिलेगा, बाकी आपको चार परसेंट भी मिलेगा, छह परसेंट भी मिलेगा, आठ परसेंट भी मिलेगा। ठीक है, तो इस तरीके से सारा सब कुछ था। वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा, मोटिवेशन मिला होगा, तो प्लीज एक बार इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो और आपके जितने भी दोस्त हैं उन सभी के साथ भी शेयर करो। और आप चाहते हो कि मैं इसी तरीके से किसी दूसरे टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाऊं तो एक बार कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताओ। बहुत बहुत धन्यवाद आपको देखने के लिए। Thanks bye मेरे प्यारे साथियों। फिर मिलते हैं हम इसी तरीके से किसी दूसरे बहुत ही शानदार मोटिवेशनल वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद प्यारे साथियों।